हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Chealsha and welcome back to our channel Simply Studies With Chealsha. तो यहाँ पे देखिए, आप में से काफ़ी स्टूडेंट ने आ, कहा था कि NVS में जो MTS का एग्ज़ाम होगा, एनवी आ, कुछ टाइम पहले नोटिफिकेशन आया था NVS में नॉन टीचिंग स्टाफ का वहाँ पे काफ़ी वैकेंसी वहाँ पे निकली थी, ठीक है। अभी एग्ज़ाम की कोई डेट कंफर्म नहीं हुई है। तो काफ़ी स्टूडेंट ने कहा था कि जो NVS में MTS का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें जो कंप्यूटर का पोर्शन है उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करवाई जाए, ठीक है। तो आज से हम इसी पोर्शन की यहाँ पे क्या कर रहे हैं, प्रिपरेशन करेंगे एंड ये आज की हमारी फर्स्ट क्लास रहेगी। अब यहाँ देखिए कि जो NVS में जो नॉन टीचिंग में जितनी भी पोस्ट आई थी उनमें अगर हम दो तीन पोस्ट को छोड़ दें तो सभी पोस्ट में एक कंप्यूटर पोर्शन वहाँ पे ऐड किया गया है। किसी में कंप्यूटर पोर्शन थोड़ा ज़्यादा है, किसी में कुछ कम है, लेकिन जो MTS है उसके अंदर आपका कंप्यूटर पोर्शन सबसे ज़्यादा है, मीन्स कि मैक्सिमम आपका कंप्यूटर पोर्शन NVS MTS के अंदर ही इंक्लूड किया गया है। यहाँ पे इसमें जो टोटल क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं वो टोटल क्वेश्चंस है 40, ठीक है। अगर बाकी जो आपकी सब्जेक्ट की मैं बात करूँ, बाकी पोस्ट की अगर मैं बात करूँ तो किसी में 20 मार्क्स का है, किसी में 30 का होगा, लेकिन जो मैक्सिमम आपका है वो यहाँ MTS में कितना रहेगा, 40 मार्क्स यहाँ पे रहेगा। एंड इन्हीं 40 मार्क्स की हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रिपरेशन स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपके देखिए पार्ट वन है, ये आपका पार्ट टू है, ये आपका पार्ट थ्री, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस 40 है एंड टोटल मार्क्स भी कितने रहेंगे, 40 रहेंगे। जब यहाँ पे मैंने आपको NVS नॉन टीचिंग का जो नोटिफिकेशन आया था तब हमने उसको भी डिस्कस किया था, तो वहाँ पे पोस्ट वाइज सिलेबस मेंशन किया गया है। तो पोस्ट वाइज जो सिलेबस अगर हम चेक करें तो वहाँ पे basic knowledge of computer operation सिर्फ इतना ही वहाँ पे मेंशन किया है। अब इसके अंदर कौन-कौन से टॉपिक इंक्लूड किए गए हैं वो वहाँ पे मेंशन नहीं हुआ। तो मैं ऐसे ही गूगल सर्च कर रही थी तो गूगल सर्च के ऊपर एक एप्लीकेशन है टेस्ट बुक नाम से, ठीक है। इसके अंदर जनरली सही आपके क्या दिखाए जाते हैं कि सब्जेक्ट दिखाए जाते हैं कि इस एग्जाम में कौन से सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, तो मैं यहाँ इससे इसका रेफरेंस लेती हूँ। ये पीडीएफ भी मैंने वहीं से ली है। इसके अंदर यहाँ पे इन्होंने आपके जो सभी पोर्शन का क्या दिखाया है, एक तरह से सिलेबस दिखाया है। तो ये टेस्ट बुक डॉट कॉम है, अगर आपको भी सिलेबस चाहिए तो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो मैंने रेफरेंस के लिए इनकी ये पीडीएफ यूज कर रही हूँ। तो यहाँ पे ये आपका general awareness and current affair रहेगा, फिर ये आपका जनरल इंग्लिश रहेगा, उसके बाद यहाँ पे जनरल हिंदी का इन्होंने सिलेबस मेंशन किया है, फिर यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज है। अब कंप्यूटर नॉलेज में इन्होंने क्या क्या मेंशन किया है वो देखिए, M S Excel, spreadsheet, internet, computer fundamental, PowerPoint, operating system, M S Word और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, ये यहाँ पे इन्होंने सिलेबस बताया है, ठीक है। अब क्योंकि जब आप देखते हो NVS का जो पोस्ट वाइज सिलेबस है वहाँ पे सिर्फ इतना ही लिखा गया है कि basic knowledge of computer operation and वहीं से आपके 40 मार्क्स आएंगे। एंड ये जो हम रेफरेंस के लिए पीडीएफ चेक कर रहे हैं, यहाँ पे आपका क्या क्या मेंशन किया गया है। एक तो आपका एमएस ऑफिस है, ऑफिस में एक्सेल, वर्ड और पावर पॉइंट हो जाएगा। फिर आपका कंप्यूटर फंडामेंटल है, फिर आपका इंटरनेट रहेगा एंड then आपका ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे ऐड किया गया है और एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी यहाँ पे अलग से मेंशन किया गया है, ठीक है। इतनी हो गई बात। अब यहाँ पे मैंने कुछ प्रीवियस ईयर को आपके जो NVS MTS के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनको थोड़ा सा चेक किया था, ये देखने के लिए कि वही वहाँ पे कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं। तो वहाँ पे जो मैंने उनका चेक किया, उनको एनालिसिस किया, उनका 2022 का मैंने question paper I think 3 to 4 question paper मैंने वहाँ पे चेक किए थे। तो वहाँ से जो मुझे आइडिया लगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपके इम्पोर्टेंट है MTS एग्जाम के लिए। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले ये जो मैंने यहाँ पे टॉपिक मेंशन किए हैं ये उन सभी एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है आपका कंप्यूटर कैरेक्टरिस्टिक्स। अब आप कहोगे कि मैम कंप्यूटर कैरेक्टरिस्टिक्स तो काफी इजी सा है, लेकिन इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है, वो कैसे भी पूछ सकता है। जनरली तो उसके अंदर क्या है, कुछ क्वेश्चंस तो 4 टू 5 क्वेश्चन तो ऐसे आते हैं कि आपको एक पैराग्राफ मेंशन किया जाएगा एंड उस पैराग्राफ के बेसिस पे आपको एक कंप्यूटर के क्वेश्चन का आंसर देना है। वैसे आप उसका आंसर अपनी नॉलेज से भी दे सकते हो, अदरवाइज आपको वहां पे पैराग्राफ गिवन रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कंप्यूटर कैरेक्टरिस्टिक्स से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है सीपीयू। ये सेम टॉपिक मैंने आपके टेलीग्राम ग्रुप में भी शेयर किए हैं कल, तो आपको आपने चेक किया होगा। इनपुट आउटपुट डिवाइसेज है, मदरबोर्ड है, computer memory, cache memory, static RAM versus dynamic RAM. देखो इस जो टॉपिक से ना static RAM and dynamic RAM, इससे काफी बार क्वेश्चन आए हैं, 2-3 क्वेश्चंस आ जाते हैं। फिर यहाँ पे language types and translator and then software, फिर आपका एमएस ऑफिस रहेगा। उसके बाद इंफॉर्मेशन कियोस्क, यहाँ से भी वन क्वेश्चन आता है। GUI based operating system Windows, ठीक है, विंडोज से क्वेश्चन आते हैं। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम, फाइल सिस्टम। अब यहाँ पे देखिए जो फाइल सिस्टम यहाँ पे मेंशन किया है ना मैंने, ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर कुछ फाइल सिस्टम्स भी होते हैं, तो आपके MTS के एग्जाम में वो फाइल सिस्टम पूछे गए हैं। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम के टाइप्स, ऑपरेटिंग सिस्टम के कैरेक्टरिस्टिक्स, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि आपका एंड्रॉइड हो गया, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके बाद है e governance, e democracy, digital signature and ये है आपका information technology act, IT act 2000, यहाँ से भी क्वेश्चन आए हुए हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहां से आपके क्वेश्चन आए हैं। अब इन इंपॉर्टेंट टॉपिक से हमें पता चलता है क्या क्या कि आपको कंप्यूटर फंडामेंटल भी कवर करना है, फिर आपको इंटरनेट भी देखना है, इंटरनेट से इतने क्वेश्चन यहाँ पे नहीं पूछे गए हैं लेकिन फिर भी आपको देख लेना है, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर फंडामेंटल में ही आपके कैरेक्टरिस्टिक्स भी आ जाएंगे, सीपीयू आ जाएगा, इनपुट आउटपुट डिवाइस आएगा, मदरबोर्ड आएगा, कंप्यूटर मेमोरी आएगी, cache memory, static RAM versus dynamic RAM, computer fundamental में ही ये सब इंक्लूड हो जाएगा, सॉफ्टवेयर भी वहीं पे आएगा, and language type and translator, ये भी मैं इसी में ही इंक्लूड करूंगी, ठीक है। फिर उसके बाद इंटरनेट हो गया, इंटरनेट से आपका वन और टू ही क्वेश्चन आ रहा है तो आपको ज़्यादा डिटेलिंग में इसको पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर यहाँ पे then आपको क्या करना है, ऑपरेटिंग सिस्टम, इसको आपको काफ़ी डिटेलिंग में देखना है क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके टाइप्स, उसके file system and operating system के एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में भी आपका विंडोज है, यूनिक्स है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, फिर आपका एक लिनक्स भी है, ये आपको देखना है। फिर हमारा फोर्थ रहेगा एमएस ऑफिस। एमएस ऑफिस में आपका वर्ड, पावर पॉइंट, प्रेजेंट, आपका एक्सेल स्प्रेडशीट, ठीक है, ये तीन यहाँ पे इंक्लूड होते हैं। Then आपका ये जो डिजिटल सिग्नेचर है ये आपका इंटरनेट में ही इंक्लूड होता है, तो इंटरनेट के अंदर आपका डिजिटल सिग्नेचर है जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आईटी एक्ट 2000 रहेगा, ये हमारा एक अलग से पोर्शन है। एंड then आपका E-Governance और ई डेमोक्रेसी है, ठीक है, ये क्या हो गया आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आज की क्लास में हम क्या स्टार्ट करेंगे। आज की क्लास में आपकी कंप्यूटर फंडामेंटल से स्टार्ट नहीं कर रही हूँ। जनरली हम कंप्यूटर फंडामेंटल से ही अपने सिलेबस को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आज की क्लास में मैं आपको दूंगी सबसे पहले E-Governance. E-Governance क्या होती है ये हम देखेंगे एंड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक इससे बनते हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें इसकी है वो सारी आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे एंड आपका E-Governance का टॉपिक आज ही की क्लास में हम क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे, ठीक है। क्योंकि E-Governance अभी तक आपने नहीं समझा होगा, लेकिन कंप्यूटर फंडामेंटल की क्लासेस फिर भी मेरे चैनल पे आपको मिली हुई है, ठीक है, आप देख सकते हो। फिर चाहे चंडीगढ़ टीजीटी, पीआरटी, पीजीटी का बैच देख लीजिए या किसी भी एक जनरल कंप्यूटर का आप बैच देख सकते हो, प्लेलिस्ट उसकी चेक कर सकते हो, वहां पे आपको कंप्यूटर फंडामेंटल मिल जाएगा, लेकिन E-Governance आपको वहां पे नहीं मिलेगा। तो इसीलिए आज की क्लास में हम E-Governance को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एंड दूसरी बात, ये जो एक्स्ट्रा ये यहाँ पे ये जो टॉपिक्स इंक्लूड किए गए हैं इनका कंटेंट आपको इंग्लिश मीडियम में ही मिलेगा, हिंदी मीडियम में फिलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं है, ठीक है, लेकिन मैं आपको समझाऊंगी अच्छे से हिंदी में। तो देखिए E-Governance, सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं, E-Governance हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में क्या-क्या है कि E-Governance की डेफिनेशन क्या है, फिर उसमें कौन-कौन से फेजेस होते हैं एंड कहाँ पे कौन-कौन से प्लान्स आए हैं, वो सब हम इस क्लास में कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास, एंड क्लास अच्छी लगी तो जरूर शेयर करना।
E-governance या फिर इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस होता क्या है, ठीक है। तो सिंपल सी भाषा में समझो कि E-Governance का मतलब होता है कि जो गवर्नमेंट अपने नागरिकों को, अपने सिटीजन्स को क्या क्या सर्विसेज वो दे रही है, आम, जो वो, अ, सेवन डेज ट्वेंटी फोर आवर्स वो कौन कौन सी सर्विसेज अपने नागरिकों को दे प्रोवाइड करवा रही है, वो क्या कहलाती है, आपकी E-Governance कहलाती है, ठीक है। एंड E-Governance का मतलब है कि वो सेवाएं, वो सर्विसेज वो आईसीटी के थ्रू दे रही है, ठीक है। यहाँ पे देखो, इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस और e governance implies government functioning with the application of ICT, information and communication technology. कहने का मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉनिक, अ, जो गवर्नेंस है, E-Governance है, कि गवर्नमेंट अपने जो यहाँ पे आपने, अ, आपकी उस, अ, गवर्नमेंट है और एक क्या हो गए, हम क्या हो गए, सिटीजन्स हो गए, ठीक है। गवर्नमेंट के थ्रू हमें कौन-कौन सी सर्विसेज मिल रही है आईसीटी के थ्रू, एंड वो सर्विसेज क्या है, सेवन डेज, ठीक है, सातों दिन चौबीस घंटे अवेलेबल होनी चाहिए आईसीटी के थ्रू, ठीक है। समझ में आया E-Governance का मतलब। सरकार द्वारा अपने नागरिकों को सप्ताह के सातों दिन चौबीस घंटे सरकारी सेवाएं प्रदान करने और सुविधा प्रदान करने के लिए सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आईसीटी का उपयोग है। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट टर्म क्या है, e governance is basically a move towards towards smart governance. E governance को आप क्या कह सकते हो, स्मार्ट गवर्नेंस कह सकते हो। यहाँ पे E-Governance kya hai, इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस, और स्मार्ट गवर्नेंस क्या है, तो स्मार्ट में एस का मतलब है सिंपल, एम है moral, A accountable, R responsive and T है ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस। तो अगर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए कि स्मार्ट गवर्नेंस में एस का मीनिंग क्या है, एम का मीनिंग क्या है, तो आपको पता होना चाहिए। स्मार्ट गवर्नेंस में S means simple, M means moral, A accountability, R है आपके रिस्पॉन्सिव एंड टी क्या है, ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस, ठीक है। तो E-Governance के बारे में यहाँ पे हमने दो बातें समझी। पहली बात क्या है कि आईसीटी के थ्रू गवर्नमेंट अपने सिटीजन्स को सेवाएं दे रही है, ठीक है। सेकंड, यहाँ पे E-Governance किसकी तरफ मूव कर रही है, स्मार्ट गवर्नेंस की तरफ मूव कर रही है। अब बात करेंगे किसकी, फेजेस ऑफ E-Governance. तो देखो ये जो, अ, फेजेस है ना, यहाँ पे एक तरह से इनको मॉडल बोला जाता है। तो E-Governance मॉडल ना काफी लोगों ने अलग-अलग दिए हैं, अ, काफी डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो पीपल्स है उन्होंने अपने अपने मॉडल्स दिए हैं, उनको अलग-अलग नाम दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक के इंक्लूड किए हैं, देखो गार्टनर के यहाँ पे हम फोर स्टेज मॉडल देखेंगे। तो गार्टनर ने जो फोर स्टेज मॉडल दिया है, उन्होंने उन फोर स्टेजेस को क्या क्या नाम दिया है? Presence, interaction, transaction and transformation. ठीक है, फोर स्टेज मॉडल में क्या क्या है आपके? Presence, instruction, interaction, transaction and transformation. इसी तरह से अगर आप इनको दूसरे फॉर्म में देखो तो इनको ये भी कह सकते हो कि उपस्थिति, इंट्रैक्शन, लेन देन या परिवर्तन। ये किसका है आपका? गार्टनर का है। ठीक है, उसके अलावा किसी ने यहाँ पे प्रोसेस, पीपल, रिसोर्सेज, टेक्नोलॉजी, ये चार मॉडल भी यहाँ पे फोर स्टेजेस भी यहाँ पे दी है। ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट पीपल्स ने अलग अलग यहाँ पे क्या दिए हैं, फोर स्टेजेस दी है। अब आती है नाम किसका, अब किसका नाम आता है यहाँ पे? स्मार्ट गवर्नेंस का। तो स्मार्ट गवर्नेंस ऊपर मैंने अभी आपको बता दिया, ज्यादा डिटेलिंग में इसके बारे में वो नहीं पूछेगा। यहाँ पे जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है कि आपको स्मार्ट की क्या पता होनी चाहिए, फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। सिंपल, सिंपल का मतलब क्या हुआ कि जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो यहाँ पे क्या कर दिए गए हैं, काफी सिंपल सी लैंग्वेज में रखे गए हैं। ठीक है, and avoiding complex process with the applicant of application of ICT and therefore providing a user uh, friendly government. मतलब कि यहाँ पे जो आईसीटी के थ्रू इतना सिंपल सारी प्रोसेस को रखा गया है कि कोई भी जो सिटीजन है, कोई भी नागरिक, वो इसको इजीली क्या कर पा रहा है, यूज कर पा रहा है। फिर आता है मोरल। मोरल का मतलब क्या है? Meaning the emergence of a new system in the administrative and political machinery with technology intervention to improve the efficiency of various government agencies. तो यहाँ पे एक तरह से क्या हो रहा है, मोरल का मतलब यहाँ पे हुआ कि जो आपका नया सिस्टम यहाँ पे इमर्ज हो रहा है in the administrative and political machinery with technology. ठीक है, थर्ड आता है आपका अकाउंटेबल। थर्ड क्या है आपका यहाँ पे? अकाउंटेबिलिटी है। ठीक है, फोर्थ क्या है? रिस्पॉन्सिव। रिस्पॉन्सिव का मतलब क्या होता है, जैसे ही आप अपना कुछ भी आ, किसी भी बटन को क्लिक करो, कुछ भी करो, तो आपको तब की तब क्या मिले, उसका रिस्पॉन्स मिले। एंड ट्रांसपेरेंट, पूरी प्रोसेस आपकी क्या रहे, पारदर्शी रहे, ट्रांसपेरेंट रहे। उसके बाद आता है इंट्रैक्शन इन E-Governance. तो यहाँ पे देखो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांस रहेंगे। तो हम चार टाइप की यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, e-Governance की टाइप्स देखेंगे। पहली तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट बात है, इनकी फुल फॉर्म। ठीक है, सेकंड ये चारों नाम आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि कौन सा एक नाम नहीं है। थर्ड बात आपको एग्जाम्पल पता होना चाहिए। ठीक है, तो देखो G to C, G to C का मतलब क्या है, गवर्नमेंट टू सिटीजन्स।
अब गवर्नमेंट टू सिटीजन्स का मतलब क्या है कि गवर्नमेंट और सिटीजन के बीच का इंटरेक्शन, गवर्नमेंट और नागरिक के बीच का यहाँ पे इंटरेक्शन क्या है। अब कौन-कौन सी सर्विसेज गवर्नमेंट अपने नागरिकों को यहाँ पे प्रोवाइड करवा रही है, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो कि क्या-क्या सर्विसेज गवर्नमेंट दे रही है यहाँ पे। तो in a government agency might provide health care और education services to the general public और सेल लाइसेंस और परमिट टू इंडिविजुअल्स। ये सब क्या है, गवर्नमेंट ने अपने सिटीजन्स को ही तो सर्विसेज दी है, हेल्थ केयर की, एजुकेशन की सर्विसेज, है ना, या फिर कोई लाइसेंस सेल करने का या परमिट करने की सर्विसेज। उसके अलावा यहाँ पे जो लैंड रिकॉर्ड्स होते हैं ये भी किस में आता है आपका, गवर्नमेंट टू सिटीजन में ही आता है। Issue of records of right and mutation, mutation of land records, issue of driving licence, registration of property document, delivery of various municipal services. तो ये सारी क्या आती है आपकी गवर्नमेंट टू सिटीजन्स के अंदर आती है। आपको ये एग्जाम्पल पता होने चाहिए, अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन सा एग्जाम्पल जी टू सी का है। फिर आती है आपकी government to business. G to B की फुल फॉर्म क्या है, गवर्नमेंट टू बिजनेस। अब यहाँ पे देखो गवर्नमेंट टू बिजनेस में क्या है कि गवर्नमेंट कौन-कौन सी आप सर्विसेज दे रही है बिजनेस कम्युनिटी को, ठीक है। बिजनेस कम्युनिटी को गवर्नमेंट ने कौन-कौन सी सर्विसेज यहाँ पे प्रोवाइड करवाई है। अब यहाँ पे देखो कुछ एग्जांपल्स मैं बताती हूँ। Some examples of G to B services are online information and advisory services, government contracting, digital procurement and marketplace, business license permit and regulation updates, electronic auctions, tax, social insurance payment and reporting, electronic forms, online application submission functionalities, virtual business dispute resolutions, online startup registering, data center. इनकी तीनों की फुल फॉर्म देख लो, software as a service, platform as a service, infrastructure as a service. तो आपको क्या करना है, इनके बारे में ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाना है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक बार आपको इन एग्जाम्पल्स की रीडिंग लेनी है, आपको पता होना चाहिए कि किस टाइप के एग्जाम्पल आपके जी टू बी में आएंगी, ठीक है। फिर आता है आपका G to G, government to government. तो यहाँ पे देखो interaction between various government entities. This kind of interaction can be between various department and agencies within government or between two governments like the union and state government or between state governments. Government to government क्या सर्विसेज है, मतलब कि एक स्टेट की गवर्नमेंट और दूसरी स्टेट की गवर्नमेंट में एक दूसरे में क्या सर्विसेज दे रही है, वो एक दूसरे को, जो आपकी सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट्स है उनके बीच में क्या सर्विसेज है, तो वो यहाँ पे आ जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ देखो एग्जाम्पल, जैसे कि एग्जाम्पल है आपका, एक तो आता है आपका NEGIS, इसके बारे में फुल फॉर्म याद रख लेना, North East Gang Information System. Second क्या है आपका खजाने, खजाने की फुल फॉर्म क्या होती है, खजाने क्या है, आपकी एक सर्विसेज है, खजाने आपकी एक ट्रेजरी सिस्टम से रिलेटेड सर्विस रहेगी, ठीक है। फोर्थ आती है आपकी यहाँ पे गवर्नमेंट टू एम्प्लॉय, ठीक है। जो गवर्नमेंट है वो अपने एम्प्लॉयज को क्या-क्या सर्विसेज दे रही है, जैसे कि applying for leave, exam examining salary payment records and monitoring the balance of holiday. तो ये सारी क्या है यहाँ पे गवर्नमेंट टू एम्प्लॉय सर्विसेज रहेंगी, ठीक है। तो आपको सर्विसेज समझ में आई, उनके एग्जाम्पल यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे एंड इनकी फुल फॉर्म्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगी। एडवांटेज देखिए यहाँ पे E-Governance के क्या क्या एडवांटेजेस है। Improve delivery and efficiency of government services, काफी एक रीडिंग लेनी है आपको यहाँ पे देखिए। Improve government interaction with business and industry, citizen empowerment through access to information, more efficient government management, less corruption in the administration, increased transparency in administration, greater convenience to citizen and business, cost reduction and revenue growth, increased legitimacy of government, flattens organizational structure, reduce paperwork and red tapism, ठीक है, improved relation between the public authority and civil society, restructuring of administrative process. तो एक तरह से एडवांटेज क्या है आपके यहाँ पे, देखो एफिशिएंसी बढ़ जाती है, इंटरेक्शन ज्यादा हो रहा है, ठीक है, उसके अलावा एफिशिएंट है, करप्शन कम हो गया है यहाँ पे, पेपर वर्क रिड्यूस हो गया है, कन्वीनियंट है ज्यादा आपकी, कॉस्ट रिडक्शन यहाँ पे कम हुआ है। तो ये सारे क्या है यहाँ पे इसके एडवांटेज है E-Governance के। देखो E-Governance मतलब इलेक्ट्रॉनिक, सारी चीजें इलेक्ट्रॉनिक, आप जितनी भी आपकी सर्विसेज है आप उनको आईसीटी के थ्रू अपने फोन, अपने अपने कंप्यूटर के थ्रू उनको एक्सेस कर पा रहे हो, तो एक तरह से आपको काफी सारे यहाँ पे बेनिफिट हो पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो E-Governance इनिशिएटिव्स, तो E-Governance में यहाँ पे क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं उनको हम यहाँ पे एक बार देखेंगे। तो सबसे पहला इनिशिएटिव है यहाँ पे देखो, a national task force on information technology and software development was set up in 1998। ये यहाँ पे फैक्ट है, आपको इनकी रीडिंग लेनी है, आपको इनको समझना है, ठीक है। आपको सिर्फ याद रखना है यहाँ पे कि कौन सी यहाँ पे इनिशिएटिव का क्या नाम है और वो कब आया था, तो यहाँ पे आपको सिर्फ इतना ही देखना है। तो national task force on information technology and software development ये कब सेटअप की गई आपकी 98 में सेटअप की गई। फिर यहाँ पे देखो 99 में the ministry of information technology was created, ठीक है। A 12 point agenda was listed for e-governance for implementation in all the central ministries and department. E-governance के लिए कितना एजेंडा लिया गया है, 12 पॉइंट का एजेंडा लिया गया था, ठीक है। द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, कब आया था? आईटी एक्ट अगर आपसे पूछा जाए कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट यहाँ पे कब आया था, 2000 में। एंड आईटी एक्ट में अमेंडमेंट कब हुआ, ये भी क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है, तो यहाँ पे देखो 2008 में हुआ था, ठीक है। आईटी एक्ट कब आया, 2000 में आया, अमेंडमेंट कब हुआ आपका, 2008 में हुआ।
फिर आता है नेक्स्ट यहाँ पे the first national conference of states IT minister was organized in the 2000 to arrive at a common action plan to promote IT in India. देखो हर साल नेशनल कॉन्फ्रेंस होती है, ठीक है, ये जो E-Governance के लिए हर साल क्या होती है आपकी नेशनल कॉन्फ्रेंस होती है। पहली नेशनल कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? 2000 में हुई थी। एंड ये जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है ये किस लिए हुई थी? तो यहाँ पे जो IT आया है ना उसको प्रमोट करने के लिए ये हुई थी। फिर नेक्स्ट आपका क्या है? गवर्नमेंट सेटअप NISG। क्या सेटअप हुआ यहाँ पे? NISG। NISG की फुल फॉर्म क्या रहेगी? National Institute for Smart Government. The state government launched e governance project like e Seva, जैसे आंध्र प्रदेश ने कौन सी करी है? ई सेवा। कर्नाटका ने यहाँ पे भूमि एंड सो ऑन। तो हर एक अपनी जो स्टेट है उसने क्या किए हुए हैं? कुछ E-Governance प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं। तो नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे national e governance plan NEGP was launched. Full form important रहेगी, NEGP, national e governance plan. इस NEGP के अंदर देखो it consist of 31 mission mode project. MMP की फुल फॉर्म क्या है? Mission mode project and 8 support components. कितने प्रोजेक्ट है इसके अंदर? 31। The National Policy, Policy on Information Technology NPIT was adopted in 12, 2012. 2012 में NPIT I, National Policy on Information Technology। ठीक है, एक बार और मैं आपको बताती हूँ, रिवाइज करते हैं हम क्या क्या आया, कौन कौन से इनिशिएटिव्स आए। तो 98 में आई अ नेशनल टास्क फोर्स, ठीक है, national task force on information technology and software development. उसके बाद 99 के अंदर ministry of information technology create हुआ। फिर यहाँ पे कितना पॉइंट का एजेंडा लिया गया है? 12 पॉइंट का एजेंडा यहाँ पे लिया गया, ठीक है, 12 पॉइंट एजेंडा। उसके बाद IT act आया, यहाँ पे ये सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा, IT act 2000 में आया एंड इसके अंदर जो चेंजेस हुए, अमेंडमेंट हुआ, वो 2008 में हुआ। पहली नेशनल कॉन्फ्रेंस कब हुई? 2000 में हुई। इसमें क्या हुआ? इसमें जो आपके IT को प्रमोट करने के लिए ये कॉन्फ्रेंस हुई। फिर यहाँ पे आया NISG, फुल फॉर्म है national institute for smart government. उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट ने भी क्या किए, कुछ E-Governance प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए, जैसे कि ई सेवा कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की है। भूमि कहाँ की है? कर्नाटका की है। NEGP प्लान आया, national e governance plan, and इसके अंदर 31 मिशन मोड प्रोजेक्ट्स और 8 सपोर्ट कंपोनेंट्स को रखा गया। NPIT आया, national policy on information technology 2012 में। तो एक बार इनको ये रीडिंग देखनी पड़ेगी, आपको देनी ही पड़ेगी, क्योंकि ये क्या है आपके फैक्ट्स हैं यहाँ पे, ठीक है।
उसके बाद आती है देखो फिर इनके बारे में थोड़ा सा और डिटेलिंग में देखने, एन ई देखेंगे हम यहाँ पे। तो जो एन ई जी पी आया है ना, नेशनल E-Governance प्लान, ये क्या है? तो national e governance plan provides a holistic view of e governance initiative across the country. N E G P क्या कर रहा है, एक तरह से पूरा होलिस्टिक व्यू दे रहा है यहाँ पे E-Governance इनिशिएटिव्स का अक्रॉस दी कंट्री, कि यहाँ पे E-Governance ने कौन-कौन से इनिशिएटिव्स लिए हैं अभी तक, उनको क्या कर रहा है ये, उनका संपूर्ण रूप से क्या कर रहा है, एक तरह से प्रोवाइड करवा रहा है, ठीक है। प्रोवाइड से होलिस्टिक व्यू, पूरे होलिस्टिक का मतलब होता है संपूर्ण रूप से, ठीक है। संपूर्ण रूप से क्या प्रोवाइड करवा रहा है, e governance initiative across the country. ये क्या है, एन ई जी पी। अगर हमसे एग्जाम में पूछा जाए कि विच, uh, प्लान या फिर which which plan provides a holistic view of e governance initiatives across the country, option में आपको एन ई जी पी मिल जाएगा, एन पी आई टी मिल जाएगा और दो ऑप्शंस मिल जाएंगे, तो आपको पता होना चाहिए एन ई जी पी ये क्या करवा रहा है, आपको होलिस्टिक व्यू दे रहा है किसके, E-Governance इनिशिएटिव्स के, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अराउंड दिस आइडिया, इस आइडिया में क्या है कि जितने भी आपके जो रिमोट विलेजेस है ना, जहाँ पे जो आपकी नेट की कनेक्टिविटी कम है, जहाँ पे पहुंचना एक तरह से हम यूं नहीं कह देते रिमोट विलेजेस जो कनेक्ट नहीं है इतने, एक तरह से हर चीज से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, डिजिटाइजेशन वहां पे कम है, तो वहां पे क्या करवाना, इन सारी इनिशिएटिव्स को वहां पे एक तरह से उनका प्रचार प्रसार करना, ठीक है, वो सारी चीजें यहाँ पे हो रही है। नेक्स्ट यहाँ पे देखो, government has proposed to implement e Kranti. क्या आई यहाँ पे, ई क्रांति आई, जो national e governance plan 2.0। ई क्रांति क्या है आपका, national governance e governance plan 2.0। पहले क्या आया आपका, एन ई जी पी आया, फिर जो एन ई जी पी 2.0 आया जिसको क्या नाम दिया गया, ई क्रांति नाम दिया गया, ठीक है। ई क्रांति का मतलब क्या है, electronic delivery of services. E Kranti is an essential pillar of the digital India initiative. देखो आज की डेट में हम सुन रहे हैं ना, सब कुछ डिजिटाइज्ड हो जाएगा, सारे रिकॉर्ड्स आपके क्या हो जाएंगे, डिजिटाइज्ड हो जाएंगे। तो इन सब की स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है, एन ई जी पी से हो रही है, ठीक है। एन ई जी पी के बाद यहाँ पे एन ई जी पी 2.0 आया जिसका नाम है ई क्रांति। ई क्रांति के अंदर क्या हो रहा है आपका, इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी ऑफ सर्विसेज। जो आपका डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया का जो हम एक एम लेके चल रहे हैं ना, उसका सबसे महत्वपूर्ण पिलर है आपका क्या, ई क्रांति, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो, considering the critical need for e-governance, mobile governance and good governance in the country, the approach and key components of e-Kranti have been approved by the government. E-Kranti framework address the electronic delivery of services through a portfolio of mission mode project that cut across several government departments. ई क्रांति के ऑब्जेक्टिव क्या क्या है यहाँ पे वो देखो, रीडिफाइन NEGP। सबसे पहली बात, क्योंकि ई क्रांति क्या है, NEGP 2.0 है, तो मतलब यहाँ पे जो NEGP है उसको रीडिफाइन किया गया है, उसके अंदर कुछ यहाँ पे और चेंजेस किए गए हैं, ठीक है। Enhance the portfolio of citizen centric services, जो आपकी सिटीजन सेंट्रिक मतलब कि जो आपकी, जो आपकी सिटीजन नागरिक केंद्रित सर्विसेज है उनको यहाँ पे एक तरह से और बढ़ावा दिया गया है, ठीक है। Ensure optimum uses of core ICT, साथ में क्या हो यहाँ पे जो आईसीटी का है उस आईसीटी है उसका यहाँ पे बेस्ट क्या होना चाहिए, यूज होना चाहिए। Promote rapid replication and integration of e governance applications. उसके अलावा जो जितनी भी आपकी E governance एप्लीकेशन है उनको क्या करना है यहाँ पे प्रमोट करना है, बार बार प्रमोट करना है। लेवरेज एमर्जिंग टेक्नोलॉजी, तो जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी जितनी भी आपकी अभी उभरती हुई जितनी भी टेक्नोलॉजी चल रही है उनका क्या करना है यहाँ पे फायदा उठाना है, यूज करना है। Make use of more agile implementation models, ठीक है। तो ये क्या है आपके यहाँ पे ई क्रांति के ऑब्जेक्टिव है। एक तरह से हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आप जो आपका डिजिटल इंडिया यहाँ पे हमें बनाना है, डिजिटल इंडिया की तरफ ये हमारे क्या है जो सबसे इंपॉर्टेंट आपका क्या है, ये आपका पिलर रहेगा डिजिटल इंडिया की तरफ। एंड यहाँ पे NEGP के NEGP में जितने भी हमने E governance के इनिशिएटिव दिए थे ना उनको रीडिफाइन किया गया, ठीक है। जो भी नागरिक केंद्रित आपकी सर्विसेज थी उनको और एनहेंस किया गया, इनिशिएटिव्स को बढ़ावा दिया गया, ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जाएगा। यहाँ पे जितनी भी आपकी आईसीटी की आईसीटी को एक तरह से यहाँ पे आपका मैक्सिमम यू, क्या कहते हैं बेस्ट यूज होना चाहिए, ठीक है। एंड जितनी भी आपकी उभरती हुई टेक्नोलॉजी है, जैसे कि एआई की मैं बात करूँ, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग है, जिनके बारे में हम लास्ट में बात करेंगे इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के बारे में, उन सारी टेक्नोलॉजी का भी यहाँ पे यूज किया जाए। तो ये क्या है आपकी ई क्रांति के बारे में कुछ मेन मेन बातें हैं। अब आती है बात किसकी, मिशन मोड प्रोजेक्ट की। तो यहाँ पे देखो MMP फुल फॉर्म क्या है, mission mode project is an individual project within the national e-governance plan that focus on one aspect of electronic governance such as banking, land records or commercial taxes etc.
Within NEGP mission mode means that these projects have clearly defined objectives, scope and implementation timelines. अब यहाँ पे देखो मेन जो मैं बात बताना चाह रही हूँ आपको कि जो मिशन मोड प्रोजेक्ट है, ऊपर हमने देखा ना टोटल हमने कितने मिशन मोड प्रोजेक्ट की बात करी है, टोटल हमने 31 मिशन मोड प्रोजेक्ट की यहाँ पे बात करी है, ठीक है। ये जो मिशन मोड प्रोजेक्ट है ये आपके क्लास किस तरह से डिवाइडेड है, स्टेट वाइज, सेंट्रल और इंटीग्रेटेड प्रोजेक्ट वाइज डिवाइड। अब यहाँ पे ये जो मिशन मोड का मतलब क्या है, मान लो एक, एक यहाँ पे एक मिशन है वो बैंकिंग से रिलेटेड है, तो उस बैंकिंग से रिलेटेड मोड में उसके बारे में उसका ऑब्जेक्टिव, उसकी स्कोप, उसकी जितनी भी गाइडलाइंस है, जितनी भी बातें हैं ना इंपॉर्टेंट, वो उसके बारे में वहां पे आपको मिलेगी। दूसरा मिशन यहाँ पे मान लो लैंड रिकॉर्ड है, तो लैंड रिकॉर्ड वाले मिशन में लैंड रिकॉर्ड से रिलेटेड आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो इस तरह से हमारे पास टोटल कितने मिशन मोड है यहाँ पे, टोटल 31 है, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने ये इमेज डाली है, इसके अंदर आपको ये 31 मिल सकते हैं। देखो सेंट्रल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन ये आ सकता है कि ये मिशन मोड सेंट्रल का है या स्टेट का है या इंटीग्रेटेड का है, ठीक है। तो सेंट्रल में आपके आ रहे हैं, देखो बैंकिंग है, ठीक है, थोड़ा और साइज इंक्रीज कर देती हूँ। Banking, central excise and customs, income tax, insurance, MCA 21, passport, immigration, visa and foreigners, registration and tracking, pension, e office, post, UID, ये सारे क्या हैं आपके सेंट्रल मिशन मोड है, ठीक है। स्टेट मिशन मोड में कौन से आ रहे हैं, agriculture, commercial taxes, e district, employment exchange, land record, municipalities, e panchayat, police, road transport, treasury, computerisation, PDS, education, health, ये आपके स्टेट में आएंगे। इंटीग्रेटेड मतलब central plus state, CSC, e biz, e court, e procurement, EDI for e trade, national e governance service delivery gateway और इंडिया पोर्टल, ये क्या है आपके इंटीग्रेटेड में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इनके नाम पता होने चाहिए कि कौन सा मिशन मोड किस कैटेगरी में चला गया है। इतनी बात हो गई यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं किसकी, डिजिटल इंडिया की। ये कुछ और इनिशिएटिव्स आते हैं E-Governance के अंदर। सबसे पहला हमने इनिशिएटिव पढ़ा कौन सा, ई क्रांति देखा, फिर यहाँ पे आपके मिशन मोड प्रोजेक्ट देखे। अब यहाँ पे हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया की। डिजिटल इंडिया कब लॉन्च हुआ था, 2015 में लॉन्च हुआ था, ठीक है।
To empower the country digitally in the field of technology. Digital India के प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या रहेंगे आपके? To create a secure and stable digital infrastructure, to digitally deliver government services, to achieve universal digital literacy. तो ये क्या है आपका डिजिटल इंडिया। मेन आपको क्या देखना है यहाँ पे, 2015 में ये लॉन्च हुआ था एंड ये तीन क्या है इसके ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। फिर यहाँ पे आया आपका आधार आया। आधार क्या है आपकी? UIDAI, ठीक है। Aadhaar is a UIDAI and यहाँ पे इशूड यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर। यहाँ पे UID की फुल फॉर्म क्या रहेगी? Unique identification number. Aadhaar card में आपको मिलता है ना एक, आ, तो आधार कार्ड क्या है आपका? आधार जो है आपका एक 12 डिजिट नंबर है, ठीक है। इसके अंदर आपको एक 12 डिजिट का नंबर क्या है इशू किया जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, यूआईडी बोल देते हैं। यूआईडी की फुल फॉर्म क्या है आपकी? Unique identification. ये क्या है आपका यूआईडी नंबर, 12 डिजिट का रहेगा, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, आपका खुद का भी आधार कार्ड है, काउंट कर लेना, 12 डिजिट का ये नंबर होता है। यहाँ पे UIDAI की फुल फॉर्म क्या रहेगी? तो unique identification authority of India. कौन इशू करता है इसको? अथॉरिटी ऑफ इंडिया इशू करता है, इसीलिए इसको UIDAI कह देते हैं। आजकल आप क्या करते हो, हर एक जितने भी आपके एज ए प्रूफ में हम आधार कार्ड को लगाते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारी बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन भी गई थी, ठीक है। फिर यहाँ पे थर्ड आती है next my government dot in, my G O V dot in. And ये my G O V dot in क्या है आपकी? तो ये जुलाई 2014 में आई थी। The Indian government introduce the my government platform for citizen engagement. कब आया था ये? 2014 में आया था। फिर नेक्स्ट आया था यहाँ पे initiative Umang. Umang platform important रहेगा, देख लेना कब आया था यहाँ पे, 2017 में आया था। It provides a single platform for all Indian citizens to access pan India e-government services. अगर हमसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि उस एक सिंगल प्लेटफॉर्म का नाम बताओ जिसके थ्रू जो सिटीजन्स है, इंडियन सिटीजन्स है, वो अपनी pan India e government services को क्या कर पा रहे हैं, एक्सेस कर पा रहे हैं, तो यहाँ पे क्या नाम आएगा आपका? उमंग आएगा, ठीक है। क्या आएगा नाम आपका? उमंग, यहाँ पे हमारा नाम रहेगा, ठीक है। एंड अगर हमसे उमंग की फुल फॉर्म पूछी जाए ना तो क्या होती है, ध्यान से सुनना, unified mobile application for new age governance. क्या होती है full form? Unified, unified mobile application for new age governance, ठीक है। किसने डेवलप की थी ये? तो ये डेवलप की थी आपकी M E I T Y full form क्या रहेगी इसकी? तो यहाँ पे देखो उमंग की फुल फॉर्म क्या है, unified mobile application for new age governance, ठीक है, developed by ministry of electronics and information technology and N E G D, N E G D full form क्या रहेगी? National E-Governance division. किस लिए है ये? आपकी मोबाइल गवर्नेंस को चलाने के लिए उमंग यहाँ पे आई थी, ठीक है। मोबाइल गवर्नेंस के लिए कौन सी आई है आपकी? उमंग आई है, ठीक है। Pan India e government services के एक्सेस करने के लिए कौन सी आई है? उमंग आई है, ठीक है। किसने यहाँ पे डेवलप किया था? याद रखना, ministry of government, ministry of electronic and information technology and national governance design division, sorry national governance, national e governance division. फिर नेक्स्ट आया आपका डिजिटल लॉकर, डिजी लॉकर, यहाँ पे हम सभी यूज भी करते हैं। 2015 में आपका डिजी लॉकर आया था। इसके अंदर क्या होता है, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स है वो यहाँ पे डिजिटल लॉकर में हम क्या करते हैं, एक तरह से अपलोड करते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका डिजिटाइजेशन ऑफ, नेक्स्ट क्या है हमारा डिजिटाइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स। अब आज की डेट में हमें पता है कि जो हमारे लैंड रिकॉर्ड्स है उनकी सारी इंफॉर्मेशन भी क्या है हमारी डिजिटाइज्ड की जा चुकी है। तो इसीलिए जो हर स्टेट वाइज क्या किया गया है, सभी ने अपनी अपनी एक अलग से ऐप यहाँ पे लॉन्च कर रखी है जिसमें उनके लैंड के रिकॉर्ड्स होते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया यहाँ पे, ये भी E-Governance का ही एक इनिशिएटिव रहेगा। अब यहाँ पे देखो e governance initiative at the state level for digest for sorry e governance initiative at the state level for digitizing land records are as follows. तो यहाँ पे देखिए ई सेवा, ई सेवा में क्या है हमारी द आंध्र, ये ई सेवा कहाँ की है, ये आंध्र प्रदेश का इनिशिएटिव है, ठीक है। Offers both government to citizen and e business to citizen services. Next आता है आपका खजाने। खजाने क्या है, ये भी एक E-Governance इनिशिएटिव है कर्नाटका का। Government to digitize the state treasury system, ठीक है। ई सेवा कहाँ का है, आंध्र प्रदेश का है। खजाना कहाँ का है, खजाने आपका कर्नाटका का है। एंड ये क्या है आपकी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट इनिशिएटिव है। ई सेवा क्या था आपका, government to citizen and e business to citizen service है, ये बात भी याद रखना। फिर नेक्स्ट आपका आता है भूमि। भूमि यहाँ पे देखिए, Bhoomi is an e government portal for the computerised delivery of 20 million rural land records to Karnataka. Bhoomi भी कहाँ का है आपका, कर्नाटका का ही रहेगा। नेक्स्ट आपका ई ऑफिस। ई ऑफिस के बारे में देखिए, e office facilitates efficient and transparent inter and intra governmental process.
Goal of e-office is to make all government offices more efficient, responsive, effective and transparent. The product integrates independent system into a single framework. फिर नेक्स्ट आता है आपका इसी तरह से ई कोर्ट है, ठीक है, ये कोर्ट से रिलेटेड है, यहाँ पे ई डिस्ट्रिक्ट रहेगा आपका, तो यहाँ पे आप इनके बारे में देख सकते हो। ई डिस्ट्रिक्ट में आपका यहाँ पे सीएससी सेंटर्स जो होते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर्स, वो यहाँ पे आ जाते हैं। नेक्स्ट आता है आपका MCA 21, MCA Ministry of Corporate Affairs, ठीक है, has launched the MCA 21 project. फिर आता है आपका एक दर्पण, ठीक है, दर्पण की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट रहेगी, dashboard for the analytical review of project across the nation. इसके बारे में आप यहाँ पे थोड़ा सा डिटेलिंग में अगर देखना चाहो तो देख सकते हो, क्योंकि क्लास ऑलरेडी क्या हो रही है आपकी, लंबी हो रही है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे ज्यादा जितने मेन मेन पॉइंट्स है केवल उन्हीं को आपके सामने डिस्कस कर रही हूँ। उसके बाद आता है आपका प्रगति। प्रगति की इंपॉर्टेंट क्या है आपकी फुल फॉर्म रहेगी। यहाँ पे देखो, the multi modal platform proactive governance and timely implementation was launched in 2015। Pragati की फुल फॉर्म क्या है? Proactive governance and timely implementation. कब आया था ये? 2015 में आया था, 2015 में, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो, अब बात करेंगे किसकी हम, national conference on e governance. मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया कि E-Governance के ऊपर क्या होती है, हर साल एक कॉन्फ्रेंस होती है। पहली कॉन्फ्रेंस कब हुई आपकी? 2000 के अंदर हुई थी, 2000 में आपकी क्या हुई, पहली कॉन्फ्रेंस हुई, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि अभी सबसे लेटेस्ट कॉन्फ्रेंस कब हुई है, तो जो आपकी ट्वेंटी सिक्स्थ नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है, वैसे तो एवरी ईयर यहाँ पे क्या होती है आपकी कॉन्फ्रेंस होती है, लेकिन यहाँ पे देखो आ, किसी साल दो हुई होंगी, यहाँ पे मैंने ज्यादा डिटेलिंग में नहीं देखा है, लेकिन जो अभी आपकी ट्वेंटी दो हजार तेईस में ट्वेंटी थ्री में जो कॉन्फ्रेंस हुई है ना, वो कौन सी थी आपकी, ट्वेंटी सिक्स्थ नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, ठीक है। फर्स्ट कब हुई है यहाँ पे, 2000 में हुई है, और जो अभी 26वीं नेशनल कॉन्फ्रेंस है वो कब हुई है यहाँ पे, 2023 में हुई है, ठीक है। कहाँ पे हुई? इंदौर में हुई। कब हुई? 24-25 अगस्त 2023 में। थीम क्या था इसका? विकसित भारत एम्पावरिंग सिटीजन्स। चलिए
ये इतना ही, ठीक है। आज की क्लास में हमने क्या किया है, E-Governance टॉपिक को कंप्लीट किया है। नेक्स्ट क्लास में हम एक अपने न्यू टॉपिक को लेके चलेंगे एंड उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो अगर आ, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड।
चलिए, ओके, थैंक यू।